रेकी से खाना पानी दूसरी वस्तों को कैसे चार्ज करें उसका बहुत ही सरल मेथड है रेकी एनर्जी एक डिवाइन एनर्जी है आप लोग जानते हैं ऐसे हिलर तो जितने भी हिलर्स हैं वो बेसिक के हूँ यानि फस्स लेबल के हूँ या ग्रड मास्टर हूँ अगर आप पानी को पीने से पहले चार्ज कर लेते हैं या खाना को खाने से पहले चार्ज कर लेते हैं तो उस भोजन में पानी और बोजन में वो डिवाइन एनर्जी जाके मिक्स हो जाएगी और divine energy mix होने का मतलब है कि उस भोजन और पानी के अंदर जितने ही negative energy है उस सब remove हो जाएंगे और उसके अंदर positive energy चलिए चार्ज करने का तरीका बहुत आसान है और इस आसान तरीके को चार्ज कीजिए बहुत कम समय भी लगता है मुस्किल से एक मिनट का भी समय नहीं लगेग अगर आपने ऐसा किया everyday तो आपका शरीर पुरी तरह से स्वास्त रहेगा और मन शांत रहेगा वही भोजन आपके बोड़ी में जाके बहुत ज्यादा ही positive प्रदान करने वाला है जैसे आपने पानी लिया पीना है एक गिलास पानी अब पानी को लेते ही पीना शुरू मत क करते हैं और बहुत लोग तो और जल्दी फास्ट करते हैं कहीं दौड के आया है चल के आया है धूप में या किसी भी और अवस्था में तो पुरंत पानी चाहिए फ्रिस से निकाला और ठड़ा पानी गट-गट-गट-गट पी गए वो तो और नक्सान दायक है और खड़ रेकी कॉल करने चाहिए है रेकी एनरजी मेरे इस पानी को चार्ज कर दो बस इतना कहना ही है कि आपका पानी चार्ज होना शुरू हो जाएगा और बोले कि ये पवित्र है और बहुत ही जीवन नाईनी तत्व है पानी और वाइट-वाइट-वाइट से उसको गिरा हुआ वाइट-वाइट-वाइट उसके इंदर जाने देजा विदिन 30 सेकेंट सिर्फ इसको रखना है उसके बाद गूट-गूट पानी पीजी और पीते समय आप मन में कुछ शब्द बोलिए कि रेकी एनरजी की हेल्प से एक गूट पिया रेकी एनरजी की हेल्प से मेरा पानी सुद्ध और ताजा हो गया है पॉजिटिव हो गया है इसमें सुक शांती है खुशिया धन दोलत हर गूट पर आप मन में ये विचार चलाते रहे हैं और पानी को पी जाए एक गिलास पानी को पीने में कम से कम एक मिनट लगाई है एक मिनट और कई बहुत लोग बहुत कम टाइम में पी जाते हैं थर्टी साकेंड में पी जाते हैं नहीं कम से कम एक मिनट और दो मिनट लगाते हैं तो बहुत अच्छा है और एक से दो मिनट का जो आपको टाइम मिलेगा घूट घूट कर पानी पीने में एक गिलास को उसके बीच में मन में आप जो विचार चला स्वास्थ इन ही दस पांस से दस ऐसे वर्ड को है शब्दों को आप गुणड़ पानी पीते वक्त उसको मन में चला चलाते रहें तो उसे क्या होगा उस पानी के साथ वो शब्द उस पोजिटिव शब्द की एनरजी पोजिटिव एनरजी आपके भीतर जाने वाली है जानी कि सुक आपके भीतर, शांती आपके भीतर, प्रेम आपके भीतर, आनंद, सफलता, धन, दौलर, प्यार सब कुछ आपके भीतर, खुशिया आपके भीतर, स्वास्त आपके भीतर और जो आप भीतर डालेंगे वही बाहर निकलेगा तो आपकी जिन्दगी में ये सारी चीजें वैसे ही प्रकट हो जाएंगे कि आपके जीवर में हर बार सुक्षांती, धन, संपत्ती, दौलत, तफल, तश, खुशियां ये सब कुछ किसे लिकिसे रूप में आने लग जाएगा और आप अपनी जिन्दगी को बहुत की खुबशुरत बना लेंगे, उसी तरह से भोजन करते हुआ, टीवी देखते समय, मोबाइल चलाकर, फिल्में देखते हुए, सीरियल देखते हुए, खाना मत खायें, रोब दीजिए, शांत एकान बैठकर आराम से, या कंप्यूटर लाते हुए भी खाना ना खायें, अराम से पहले, फ्रेस, 20 मिनट का टाइम निकाले, खाये, और खाने पर ध्यान लगाए, खाते वक्त, वही शब्त जो पानी पीते वक्त हमने बताया, उनको करिये, और रेकी से पहले चार्ज कर लेजिए उसको, दो मिनट के लिए, भोज चार चलाईए, और उस खाना को खा लीजिए, आप अगर बीमार होंगे, तो देरे-देरे स्वस्त होना शुरू हो जाएंगे, कि वह रेकी एनरजी आपके बीतर चली जाए, उसी तरह से कपड़े पहनते हैं, तो भी आप रेकी से चार्ज कर लीजिए, कार को, बाइक को, घड़ी को, मोबाइल को, टीवी, कम्प्यूटर को, किसी भी चीज़ को आप विधिन 10 सेकेंड, 20 सेकेंड के लिए रेकी कॉल करके कनेक्ट कीजिए, है रेकी एनरजी, मैं कम्प्यूटर अन करने जा रहा हूँ, इसको चार्ज कर दो, प्लीज, है रेकी एनरजी, मेरी कार क चार्ज कर दो, मिन्स की, इसको प्रड़क्ट कर दो, मैं जहां भी जा रहा हूँ, आ रहा हूँ, मेरी कार सुरक्षित, मैं सुरक्षित, बस इतना ही करना, थाइंक्यू रेकी एनरजी, हर स्टेप पर थाइंक्यू बोल देजी, इतना मात्र करने से चार्ज हो जाएंगे, मालूम है, आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, देखते देखते ही आप चार्ज हो चुके हैं, आप चार्ज हो चुके हैं, हमारी वीडियो देखते देखते हमने जो बात बताई है, इन बातों को सुनते सुनते रेकी एनरजी आपको मिल रही है, और आप हील हो रहे हैं, शांती, सुक, समरिद्धी, आराम, चैन, प्रेम, खुशियां, पवित्रता, स्वास्त, धन, दौलत, ये सब कुछ भर रात, इसी वक्त, इस वीडियो को देखते हैं, वक्त, इतना भी रक्तल है, इतनी पावरफुल है रेकी एनरजी, उसी तरह से आप रसोई को चार्ज कीज या आपके रसोई में भेर सारा खात दिसामगरी रखा है, सारे बरतन रखे हैं, पानी रखा है, चूलहा, गैस, ये सारी चीज़े आपने रसोई घर में रखा हुआ है, फ्रीज रखा हुआ है, जो कुछ भी चलूरी चीज़े हैं रसोई में रखने की, उस सब रखा हुआ आप खाना पकाने जाते हैं, आप खाना पकाने से पहले रसोई के अंदर एक मिनट के लिए रेकी चार्ज किजिए, अगर आपके पास Master सिंबल या आपके पास Midas Star Money सिंबल और आपके पास चोकुरेई सिंबल है, आपने अटून कराया हुआ है, तो सबसे पहले रसोई में चो खुरेई, चोकुरेई, मिडा सिस्टार, मिडा सिस्टार, मिडा सिस्टार, Thank you, इतना करके आप खाना पकाईए, देखिए खाना कितना सुद्ध, सात्रिक बनता है और स्वाधिस्ट बनता है, और पॉस्टिक्ता से भरा हुआ खाना, घर में आप बना किर दीजिए, कोई भ इन चीजों को इस्तमाल करना बहुत ही जरूरी है अगर आप सच मुछ में रेकी को कॉंटक्ट कर रखे हैं, रेकी अपने अंदर ले रखा है, एटूल करा रखा है, आप फस्ट हों, ग्रेंट मास्टर हो, फस्ट लिवल के हों, ग्रेंट मास्टर हो, मतलब कुछ भी नहीं है अगर आपके पास सिंबल्स हैं, तो चोकुरी बनाके रेकी दीजिए, आप फस्ट लिवल में हैं, कोई भी सिंबल्स नहीं हैं, आप सिर्फ रेकी कॉल करके, जैसा मैंने बताया, वैसा ही इन चीजों करिए, अगर कोई स्टुडेंट है, तो वो अपने स्टडी माटेरियल को, स्टुडी टेबल को, जो उसका प्लेस है जहां स्टुडी करता है, उस स्टान को रेकी से कॉंड़ेक कर दे, connect करके, रेकी ही बूल करने के लिए, रिक्वेस्ट लगा दे, उसके बाए स्टुडी करे, देखिए उसका पढ़ाई में मन कैसे लगता है, एक्जैम में आप जरूर feedback दीजें कि इस वीडियो को देखने के बाद आपने techniques apply किये Reiki techniques healing कैसे करते हैं, चोटी-चोटी चोटी चोटी techniques और जो उसे फायता हुआ, उस फायते के बारे में comment margin में जरूर लिखिये यही मेरी बुरूदत चडाना, Thank You, all the rest.